जय हिंद दोस्तों, आज के टॉप डिफेंस हेडलाइंस है। जर्मनी के धोखे के बाद भारत ने अमेरिका से की नई डील। जम्मू कश्मीर के कुलगांव में सेना और आतंकियों के बीच हुई मुठभेड़, लश्कर के पाँच दहशतगर्द हुए ढेर। रूस ने INS Chakra पनडुब्बी को रद्द किया। भारतीय वायुसेना की सूर्य किरण टीम विश्व कप फाइनल से पहले करेगी एयर शो। बढ़ते पहले डिफेंस अपडेट की तरफ। कुछ खबरें सामने आ रही है जिसमें कहा जा रहा है कि रूस की नौसेना ने प्रोजेक्ट 971U शुका बी की क्षतिग्रस्त परमाणु पनडुब्बी नेरपा को स्क्रैप करने का प्रस्ताव दिया है। इस पनडुब्बी को भारतीय नौसेना को 10 साल के लिए पट्टे पर दिया गया था, जिसका नाम INS Chakra है। लेकिन इसमें विस्फोट होने के बाद 2020 की शुरुआत में भारत ने इसे रशिया को वापस कर दिया। बता दें कि INS Chakra के ऑन बोर्ड पर हाई प्रेशर एयर सिलेंडर के फट जाने से इस पनडुब्बी के दोनों हल्स और जो इलेक्ट्रॉनिक्स वेपन्स और सोनार इक्विपमेंट्स हैं वो खराब हो गए थे। हालांकि इस दुर्घटना के बाद भारतीय विशेषज्ञों ने पनडुब्बी के दोनों हलों की मरम्मत की, जिसके बाद इसे वापस रशिया को भेज दिया गया। अब रूस की नौसेना ने फैसला लिया है कि पनडुब्बी की मरम्मत का खर्च इसके लायक नहीं है। मरम्मत की अनुमानित लागत करीबन एक अरब डॉलर से अधिक होगी और पनडुब्बी को अभी और भी नुकसान होने का खतरा होगा। इसीलिए अब रशिया ने विचार किया है कि इसे नष्ट कर दिया जाएगा और स्क्रैपिंग प्रक्रिया में भी कई महीने लग सकते हैं। आपको बता दें कि भारत ने इस पनडुब्बी को लीज अवधि पूरा होने से पहले ही वापस कर दिया था। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारतीय नौसेना के लिए बनने वाले twin engine deck based fighter jet के नए डिजाइन का खुलासा हुआ है और इस नए डिजाइन को लेकर अब कई तरीके की बातें सामने आ रही हैं, क्योंकि इसका ये जो डिजाइन है वो काफी यूनिक माना जा रहा है। 26 टन वजनी TEDBF 2035 में भारतीय एयरक्राफ्ट कैरियर से ऑपरेट होने लगेगा। ऐसे में जो विशेषज्ञ है उनका मानना है कि TEDBF का ये जो नया डिजाइन है वो फ्रांसीसी राफेल से बिल्कुल समान रूप से दिखता है, जबकि कुछ लोग कहते हैं कि यूरोफाइटर टाइफून के डिजाइन से ये मैच कर रहा है, क्योंकि इस नए डिजाइन में यूरो कैनार्ड कॉन्फ़िगरेशन जैसी समानताएं हैं। दरअसल TEDBF का जो सबसे विशिष्ट विशेषता है वो है इसका विंग फोल्डिंग मैकेनिज्म, जो कि एयरक्राफ्ट कैरियर के निचले डेक के कंफाइंड यानी कि सीमित स्थानों में भंडारण की अनुमति देता है, जो नौसेना के ऑपरेशन के लिए एक महत्वपूर्ण एडेप्टेशन भी है। अब दोस्तों कहा जा रहा है कि राफेल मरीन के अनुरूप तैयार किया गया ये डिजाइन अपने नौसैनिक बेड़े के लिए उन्नत लड़ाकू क्षमताओं, टेक्नोलॉजी और इनोवेशन का लाभ उठाने की भारत की महत्वाकांक्षा को दर्शाता है और दुबई एयर शो में TEDBF को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बढ़ावा देने के लिए भी प्रदर्शित किया गया है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, लगातार LAC पर बढ़ते हुए तनाव को देखते हुए भारत सरकार अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम में चीन सीमा पर खुफिया अधिकारियों की तैनाती पर विचार कर रही है। बता दें कि इस रणनीतिक कदम का उद्देश्य चीन के द्वारा संभावित घुसपैठ के प्रयासों के बारे में समय पर अलर्ट करना है। LAC पर केंद्रीय खुफिया अधिकारियों को तैनात करने का निर्णय सीमा पर चीनी सैनिकों के द्वारा आक्रामकता और बार-बार होने वाले जो कृत्य हैं उनसे प्रेरित है और बढ़ते खतरे की आशंका के कारण निगरानी बढ़ाने और क्षेत्र में चीनी सेना की गतिविधियों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी इकट्ठा करने के लिए विशेष उपायों की जरूरत है। बता दें कि ये जो अधिकारी होंगे वो भारत तिब्बत सीमा पुलिस के साथ सहयोग करेंगे। LAC पर स्थापित उन्नत निगरानी प्रणालियों के माध्यम से एकत्रित की गई जानकारी और अपनी तैयारियों को मजबूत करने के लिए आईटीबीपी के साथ साझा किया जाएगा। इसके अलावा तैनात खुफिया अधिकारी चीनी सैनिकों के द्वारा घुसपैठ के प्रयासों को रोकने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। इसके अतिरिक्त सीमा खुफिया चौकियों पर तैनात होकर ये अधिकारी चीन की सेना की गतिविधियों पर नजर रखेंगे ताकि किसी भी घुसपैठ की स्थिति में सुरक्षा बलों को तुरंत बुलाया जा सके। यानी कि चाइना की किसी भी गतिविधि पर तुरंत ये अधिकारी आईटीबीपी और भारतीय सेना को तत्काल अलर्ट भेज देंगे। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारतीय वायुसेना ने एक एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट जारी किया है भारतीय फर्म्स के लिए, जो कि expendable low cost target drones का डिजाइन, डेवलपमेंट, टेस्टिंग और डिलीवरी करेंगी। बता दें कि इन ड्रोन्स के जरिए भारतीय सेना काउंटर ड्रोन सिस्टम की ट्रेनिंग लेगी और ये जो टारगेट ड्रोन है उनमें स्वदेशी कंपोनेंट्स और सॉफ्टवेयर और टेक्नोलॉजी होनी चाहिए। साथ ही इनमें ऑटो स्टेबलाइजेशन और रिमोट कंट्रोल भी होना चाहिए। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, आप सब जानते हैं कि भारत का जो लाइट टैंक है जोरावर, वो अगले कुछ हफ्तों में उसका जो प्रोटोटाइप है वो रोल आउट हो जाएगा। अब बता दें कि भारत सरकार ने एक और बड़ा फैसला लिया है, जिसके तहत इसके लिए जो इंजन है वो अमेरिका से लिए जाएंगे, जिसके लिए डील कर दी गई है। हालांकि जर्मनी की तरफ से कहा गया है कि वो भी अब इंजन देगा, लेकिन भारत ने मना कर दिया है। दरअसल दोस्तों, ऐसा क्यों हुआ आप सबको पता होना चाहिए। सबसे पहले भारत अपने इस लाइट टैंक पर जर्मनी के एमटीयू इंजन को लगाना चाहता था, लेकिन जर्मनी लगातार इसके लिए डिले कर रहा था और जो जर्मनी की सरकार है वो इसके एक्सपोर्ट क्लियरेंस को मंजूरी नहीं दे रही थी, जिससे कि भारत का ये जो प्रोजेक्ट था वो और लेट होता जा रहा था, जिस वजह से भारत को अपना फैसला बदलना पड़ा और अमेरिका से इंजन लेने को मजबूर होना पड़ा। लेकिन अब जर्मनी की सरकार ने कहा कि अब उन्होंने इंजनों के एक्सपोर्ट के लिए क्लियरेंस प्रदान कर दी है। जर्मनी की दोस्तों इस हरकत ने एक बड़ा सवाल उठाया है जर्मनी के साथ भारत की डिफेंस पार्टनरशिप को लेकर। जर्मनी के इस कुकृत्य ने उनकी हिपोक्रेसी को उजागर किया है। और आपको एक चीज और मैं बता दूं कि जर्मनी इस वक्त प्राइम कंटेंडर बन चुका है भारतीय नौसेना के पी सेवेंटी फाइव आई का। लेकिन अब दोस्तों ऐसे में यहां पर भी रिस्क भारत को हो सकता है इस तरीके के देशों के साथ डिफेंस पार्टनरशिप को करके। यानी कि भारत ने भी हालांकि एक बहुत अच्छा जवाब दिया है जर्मनी को, लेकिन दोस्तों यहाँ पर सबसे खास बात यह आती है कि भारत को कब तक अपने खुद के इस तरीके के इंजनों को बनाना होगा, क्योंकि ये जो टंटे हैं वो हर बार भारत को झेलने पड़ सकते हैं, क्योंकि अमेरिका भी कोई दूध से धुला हुआ नहीं है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, जम्मू कश्मीर के कुलगाम में भारतीय सेना और आतंकियों के बीच मुठभेड़ हुई। भारतीय सेना ने अब तक पांच आतंकियों को ढेर कर दिया है। ऑपरेशन अब अपने फाइनल स्टेज में पहुंच गया है। मारे गए पांचों आतंकी प्रतिबंधित आतंकी संगठन लश्कर तैयबा से हैं। भारतीय सेना ने फिलहाल सर्च ऑपरेशन जारी किया हुआ है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। भारतीय नौसेना का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत INS Vikrant अब उसने फुल ऑपरेशनल क्षमता हासिल कर ली है, यानी कि अब जंग के लिए तैयार हो गया है। और भारतीय नौसेना अब इस विमान वाहक पोत को हिंद महासागर क्षेत्र और उससे आगे कहीं भी तैनात कर सकती है। हिंद महासागर क्षेत्र में चीन की बढ़ती उपस्थिति के बीच इस युद्धपोत की तैनात की भारत की ताकत को बढ़ाएगी।
बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2023 के फाइनल मैच से ठीक पहले इंडियन एयरफोर्स के लड़ाकू विमान अहमदाबाद के आसमान में करतब दिखाएंगे। एयर शो भारतीय वायुसेना की सूर्य किरण एरोबेटिक टीम के द्वारा किया जाएगा। कहा जा रहा है कि 19 नवंबर को सूर्य किरण एरोबेटिक टीम मोटेरा इलाके में स्थित नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेले जाने वाले फाइनल मैच की शुरुआत से 10 मिनट पहले क्रिकेट फैंस को एयर शो से रोमांचित करेगी और विश्व कप फाइनल मैच देखने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी जाएंगे। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, हमास का मुकाबला करने के लिए अब इजराइल अपने आयरन बीम का इस्तेमाल करेगा। इजराइल की तरफ से कहा जा रहा है कि अगर खतरा बढ़ेगा तो वो अपने आयरन बीम को एक्टिव कर देंगे। बता दें कि अमेरिका के बाइडेन प्रशासन ने 106 बिलियन डॉलर के पैकेज का भी ऐलान किया है और इसी पैकेज में आयरन बीम सिस्टम के लिए 1.2 बिलियन डॉलर रखे गए हैं। बता दें कि आयरन डोम के बाद आयरन बीम पर भी अमेरिका की काफी दिलचस्पी रही है। आयरन बीम दोस्तों, जो कि एक डायरेक्टेड एनर्जी वेपन सिस्टम है, ये बेहद घातक है। पहली बार 2014 में इसे लॉन्च किया गया था। आयरन बीम करीबन 1000 किलोवाट की लेजर बीम को 7 किलोमीटर की रेंज तक पिन पॉइंट सटीकता के साथ भेदने में सक्षम है। साथ ही आयरन बीम का इस्तेमाल जमीन और समुद्र दोनों जगहों पर किया जा सकता है। बता दें कि ये जो आयरन बीम है वो किसी भी तरीके की मिसाइल और मोटार्स हमले को रोकने में काफी कारगर है। ये उन्हें मार गिराने में सक्षम है।
तो फिलहाल दोस्तों ये थे अभी तक के टॉप डिफेंस और स्पेस अपडेट्स। वीडियो के संबंध में कोई प्रश्न जवाब, आपको कोई सवाल है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर पूछ सकते हैं। मिलता हूं नए वीडियो के साथ। चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।